हेलो एवरिवन मैं हूँ प्रिया एंड वल्कम बैक तो माई चानल आज हम बात करेंगे आइलाइस के बारे में जब भी हमारी आइलाइस कम होने लगती है जहनने लगती है तो हम सिरफ एक ही सिल्यूशन ढूलते हैं आप आर्टिफिशल आइलाइस को लगा लेते हैं मगर क्या वो पर्मनेंट सिल्यूशन है नहीं ना तो मैं आज आपको एक छूटा सिर्म बता रही हूँ जिससे आपकी जो पलकें हैं पहले जैसी हो जाएंगी जो नॉमल आपकी अच्छी खासी जो हमारे बच्पन में पलकें होती हैं वैसे ही पलकें हो जाएंगी और ये सिर को बनाने के लिए हमें तीन चीजों की जूरत है पहली है ये कैस्टर ओयल दूसरा है ये आलमंड ओयल और तीसरा है ये विटमिन ए का कैपसूल ये एक ही काफी है ये तीनों चीजें आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगी और ये मेरे लेंस का जो केस है उसमें म को डाल लूँगी और अब मैं इसमें आधा ढकन जो है कैस्टर ओयल का लूँगी कैस्टर ओयल काफी जादा थिक होता है इसलिए ये आधा ढकन ही काफी है और आधा ही रखकन मैं ये आलमंड आईल का लूँगी अब इन तीनों को मैं एक एर बट के साथ मिक्स कर लूँगी सिर्म नहीं है सिर्म हमारा बन गया है अब देखते हैं कि इसे यूस कैसे करना है इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है जैसे हम बड़ हम इसको इसको उन्हें करना है मगए यहां पर हमने एक बात का ध्यान रखना है कि हमें रात को लगाना है अपना पूरा make up और जो face wash करने के बाद हमें इसे यूज करना है इसे मैंने लिया है एक ऐरबट लिया है मैंने उसके साथ में मैं ईयरबट को में अध़ लूगर करें फोड़ा सा लो गी जैसे मैंने अपने इस बोता इस सिरम है मगर यह बात का आपने अच्छे से भ्यान रखना है कि आपका कोई भी आयल मेकप जब आपको लगा रहे हूं तो लगा ना हो नहीं तो क्या होगा यह है और सारा जो आयल मेकप है वो आपकी आखों में फैल जाएगा जो बहुत जादा बुरा रखता है तो आप इसे एक वीक यूज करके देखना और एक वीक के पाद आप देखना कि आपको कितना अच्छा रिजल्ट मिलेगा अगर आपके भी आईलाइशिस कम है या फिर आईब्रोस की जो ग्रोथ है वो कम है तो आप इसे एक पर लगा के देखिए अगर थोड़ी सी भी यूसफुल लगे ये वी कानल को सब्सक्राइब करें मिलती हो आपको अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइबाई